हेलो नमस्कार दोस्तों, पूजा कंप्यूटर टेक्निकल में आप लोग का स्वागत है। आज हम लोग जानेंगे कि अपने स्टूडियो में साउंड कार्ड का सेटिंग कैसे करें Cubase 5 में। तो चलिए Cubase 5 को खोलते हैं, ओपन करते हैं। Cubase 5 खुल रहा है, कुछ टाइम लेता है दोस्तों। देखिए खुल गया Cubase 5। न्यू प्रोजेक्ट हमको करना है क्रिएट। सबसे पहले स्टीरियो लेंगे, उसके बाद में मोनो लेंगे। तो साउंड कार्ड के सेटिंग के बारे में आप लोग को बताना है। तो देखिए सबसे पहले डिवाइस सेटअप में जाएंगे। डिवाइस सेटअप, डिवाइस सेटअप सबसे नीचे में, सबसे नीचे में देखिए डिवाइस सेटअप लिखा हुआ है। तो हमारा यहाँ एम ऑडियो एम ट्रैक का साउंड कार्ड है, उसका आपको ड्राइवर इंस्टॉल करना पड़ेगा। आपके पास जो भी साउंड कार्ड हो, किसी भी साउंड कार्ड का आपको ड्राइवर सबसे पहले इंस्टॉल करके रखना पड़ेगा और आपका प्रोग्राम फाइल में जाकर उसको पेस्ट करना पड़ेगा। उसके बाद में ही Cubase में आपका सपोर्ट लेगा। तो देखिए यहाँ अपना ड्राइवर में चलाते हैं कि मेरा ड्राइवर क्या चीज़ का है। तो ऑप्शन दे रहा है A I S O full duplicate driver, A S I O four all V two. तो A S I O four all ये तो सभी को डाउनलोड को करके रखना चाहिए, क्योंकि ये, ये हर साउंड रिकॉर्डर में काम आता है। और F L studio I S, तो हमारे पास M audio M track A S I O का साउंड कार्ड है, इसका ड्राइवर हम लोग इंस्टॉल करके रखे हुए हैं। तो इसी को हम सेलेक्ट करेंगे और देखिए स्विच कर देंगे। फिर यहाँ से कुछ नहीं करना है। और इसमें नॉर्मल मल्टी प्रोसेसिंग दो सेकंड, मतलब जो रिटर्निंग आवाज़ होता है जो कुछ देर के बाद में सुनाई देता है, उसी का ये सेटिंग है। तो बाय the default ये दो सेकेंड का आता है।
और ये सब में टिक कर देंगे, आप लोग ध्यान से कर लीजिएगा। और फिर यहाँ ओके कर दीजिएगा। ओके हो गया। अभी इतना ही नहीं दोस्तों, अभी आपका साउंड कार्ड चालू नहीं हो जाएगा। इतना करने से साउंड कार्ड आपका left right mic in out आपका चालू नहीं हो जाएगा। इसमें भी और प्रोसेस है। अब यहाँ से हम जाएंगे वी एस टी कनेक्शन में, कनेक्शन में। वी एस टी कनेक्शन, इसका शॉर्टकट की एफ फोर है, एफ फोर दबा कर भी आप ला सकते हैं। देखिए आप लोग को दिखा देते हैं F four. V S T connection में जाएंगे, एफ फोर मेरा काम नहीं कर रहा है, शॉर्टकट की कुछ दूसरा सेटिंग हो चुका है। तो वी एस टी कनेक्शन में हम जाएंगे, V S T connection, V S T connection को देखिए, सबसे पहले आपको मिलेगा इनपुट। तो इनपुट में stereo in left right, stereo in left right या मोनो, मोनो भी ले सकते हैं। आपका दो चैनल का माइक है तो मोनो वन मोनो टू, और एक में लेफ्ट राइट, एक में लेफ्ट और एक में राइट भी ले सकते हैं। तो हमारा देखिए इसको, इसको हम देखिए रिमूव करके आपको दिखा देते हैं, रिमूव। अब यहाँ से आपको सेटिंग करना हो इनपुट में तो सबसे पहले एड बस में जाएंगे, तो आप मोनो भी ले सकते हैं, मोनो वन हो गया, फिर एक और मोनो ले सकते हैं, दो मोनो हो गया। Mono in, mono in one, device port में जाइएगा, देखिएगा इन, इन होना चाहिए, इन, इन आपका होना चाहिए और आपका ड्राइवर सेलेक्ट होना चाहिए। आपका ड्राइवर जब इंस्टॉल कर दीजिएगा और V S T connection set कर दीजिएगा तो यहाँ आपका ऑप्शन दे देता है ऑडियो डिवाइस में कि आपका ऑडियो डिवाइस या ऑडियो ड्राइवर क्या है। तो हमारा M audio M track audio driver है, इसको हम सेलेक्ट कर लिए। अब आउटपुट में जाएंगे। अब आउटपुट में स्टेरियो आउट, आउटपुट का मतलब है कि कुछ भी हम बोल रहे हैं तो उसका मॉनिटर में आपको आउट करके यानी आवाज़ को बाहर आपको सुनने के लिए परफेक्ट दे, उसी को आउटपुट बोला जाता है। तो आउटपुट में हमारा भी स्टेरियो आउट किए हुए हैं, इसको भी आपको हम रिमूव करके दिखा देते हैं। रिमूव, अब इसको सेटिंग करेंगे, add bus stereo out, stereo out आ गया, ऑटोमेटिक लेफ्ट राइट में आ जाएगा। फिर यहाँ भी वही करिए, audio device M audio M track driver अपना सेट कर दीजिए और आउटपुट में आउट वन और आउट टू कर दीजिए। ये हमारा ओके हो गया। और हाँ, एक इम्पोर्टेंट जानकारी आप लोग को दे देना चाहता हूँ कि जब Cubase 5 आप खोलते हैं तो क्लिक, क्लिक का आवाज़ जो होता है टिक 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 टिक, ये क्लिक यहाँ पर सेट नहीं रहेगा। मान लिया इसको हम हटा देंगे, क्लिक को हम हटा देंगे, तो यहाँ पर क्लिक को हटा देंगे तो ये क्लिक जब सेट नहीं रहेगा तो आपका टिक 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 का आवाज़ नहीं सुनाई देगा। यहाँ पर क्लिक आपका रहना चाहिए, सेट रहना चाहिए। कोई कोई Cubase 5 में ऐसा होता है कि क्लिक का ऑप्शन रिमूव हुआ रहता है और किसी में है कि by the default automatic set रहता है। तो हमारे में ऑटोमेटिक सेट है। अब हम जाएंगे स्टूडियो में। अब स्टूडियो में देखेंगे, मेरा स्टूडियो में मॉनिटर का ऑप्शन देता है, मॉनिटर का ऑप्शन देता है, एड एक्सटर्नल इनपुट सिक्स एविल का ऑप्शन भी देता है, एड टॉक बैक का ऑप्शन देता है, एड स्टूडियो फॉर एविल का ऑप्शन देता है, एड हेडफोन का ऑप्शन देता है, एड मॉनिटर का ऑप्शन देता है। तो हमको मॉनिटर रखना है, तो हम मॉनिटर रखे हुए हैं। तो हमारे पास दो मॉनिटर है, चाहे किसी भी स्टूडियो में दो मॉनिटर होता है, लेफ्ट राइट मॉनिटर तो दो ही होते हैं, बल्कि आप चार मॉनिटर लगा लीजिए, लेकिन लेफ्ट राइट करके ही वो देता है। तो मॉनिटर लेफ्ट राइट हमको सेलेक्ट है। यहाँ भी एम ऑडियो, ऑडियो डिवाइस में एम ऑडियो सेटअप कर देना है और डिवाइस पोर्ट में हमको आउट चाहिए तो आउट रहना चाहिए। तो यही डिवाइस सेटअप का वीडियो था। अगर आप लोग को ये वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, कमेंट सब शेयर ज़रूर करें। बहुत बहुत धन्यवाद।